प्रणाम करते आप सब को स्वागत करते नी तो आज है दिन अतवार का मतलब कि आज है दिन संडे और आज इस सूपर संडे क्योंकि अरम्या के छुपती होती है एक ही दिन तो है तो मैं यहां पर बनाने वाली हूं पनीर मसाला की सब्जी तो इसके लिए मैंने यहां पर लेसुन छील लिया है और मैं प्याज को अच्छे तरीके से छोटो छोटो टुकडों में काट लूँगी यही नहीं अभी बहुत सारी चीजे आज बननी बाकी है तो वीडियो में बन भी नहीं हो पाते हैं एक साथ में सुबर उठके ही तो यहां पर सबसे पहले यहां पर यह देखिए यह कुछ काजू के दस बारत टुकड़े हैं इनको हम थोड़ा सा गोल्डेन जिसे ब्राउन हो जाए ना उतना इनको फ्राई करना है काजू मैंने निकाल लिये हैं यहां पर यह हरी मिर्ची अध्रक और लेशन इनको एक दम गोल्डेन ब्राउन नहीं करना बलकि इनको सॉफ्ट करना है और यहां पर देखिए मैंने प्याज भी डाल दिये हैं और यह रहा हमारा पनीर इसको मैं छोटे-छोटे टुकुड़ों में काट लोंगी तक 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 यहां पर देखिए मैंने तमात्र भी डाल दिया हैं और यह सारे जब सॉफ्ट हो जाएंगे थोड़ी सी तो इनको निकालके मिक्सर में हमच्छे तरीके से पीच के पेस्ट बना लेंगे इस तरीके से अब कभी भी पनीर बनाएंगे तो इसकी सब्दी बहुत बनती है और जब त परिशान हो गया था तो बहुत अब परिशान हो गया था तो थोड़ा सा उसकी लिए कुछी त्वेसल कर देती हूं थोड़ा सा हिम्मत करके तो यह मैं दूद लेके आती हूं आप देखिए हमने मसाला जो है वह तैयार कर लिया है पीस के हाँ पर देखिए हमारी खीर जो है वह भी हुई नहीं है अभी थोड़ा सा चावल गलना बाकी है और सबजी दिखाती हूं पर हमारी सबजी जो है वह हो चुकी है अच्छी सी ग्रेवी यह यहां बे यह वाली थाली जो मैंने दिखाया था आया था रम्य के लिए तो मैंने रम्य को दे दिया है खीर पूरिया सबजी और यह रहा चाय रम्य के पापा के लिए संडे को सूपर संडे बनाने के मैंने पूरी कोसिस करी है और अभी मैंने पूरी सबजी और खीर बना लिया है अब मैं खाना खुद भी खाऊंगी और अब मैं खाना खा रही है तो थोड़ देर में आप सबसे मिलूंगी क्योंकि अभी मैं अराम करूंगी बिना रांग किया तो मैं बात भी नहीं कर पाऊंगी क्योंकि भी ऐसी हालत हो रखी है न मेरी पहले मैं खाना निकाल लूँ अपने लिए तो यहाँ पे आ गया है ब्लीचिंग पाऊडर और उसका हम करेंगे काईओ पे छिड़काव तो हमें कुछ ज्यादा आइडिया है नहीं लेकिन मैंने इनको बोला मैं करने जारी थी तो उन्होंने बोला कि रहने दो लाओ मैं कर देता हूं तो मारी तब एत ऐसे ही खराब है पर चला फिर से काईओ पे चड़ोगी तो गिर जाओगी तो यहाँ पे देखिए थोड़ा साही है हम लोग अभी ट्राइ कर रहे हैं अगर यह कारीगर रहा तो हम बहुत सारा लेया के फिर सारी चीजें यहाँ पे क्लीन कराएंगे पाज जाके देखिए फाइनली ब्लीचिंग पाज़ा है इसके बाद में पानी से साफ करूँकिए और यहाँ की यह वाला भी मुझे क्लीन करना तो किचन की मैंने क्लीनिंग कर दी उसके परदे हटा दी उसके जो भी eजें थी वहने कर दिया भिग३ो और ये सारे मेरे कों बाकि shape रुड तो है ये जाए हूँ है ताकि मैं थो टाइम के बाद भाल इसके बाद मैं नहाने जाओंगी और कि नंशता हमारा हूच़। और इसके बाद जो है वह खाने पीने का दिधे तो मेहनत है आज थोड़ी सी ज्यादा यह बोल रहा थे कि रहने दो ब्लीचिंग पाउडर से कुछ नहीं होगा बटम देखते हैं मतब करके देखते हैं यह क्या होता है या नहीं होता है क्योंकि फॉर्स ट्राइम ऐसे कर रहे हैं और वरना ऐसे लगवा के काम वाले लोग को साफ करवा देते हैं लेकिन अभी बरसात आने माली है तो यह बोल रहे थे कि कोई फायदा नहीं तो बबी छुड़कवाओगी फिर पता चलेगा कि बस वही होने वाला है तो देखते हैं क्या होता है फॉर्स ट्राइम हमारा भी एक्स्पिरियंस है और किचन के यह पर दे आजाने कपसे टंगे हुए थे और टंगे भी हुए थे और इतने गंदे हो रखे थे वहां से जाली जहां पर खिड़की देख रहें वहां पर इन्होंने दर्वाजा आज तक निलगा है मैं चिलाते चिलाते ठक गई और बस एक हमेशा डर बना रहता है कि कहीं यहां से आप वहीं पर है उसी वाले उसमें है मैंने हल्दी का धुआ भी किया लेकिन वह गया नहीं तो यहां पर देखिए मैं कितनी भी कोशिस कर रही हूं लेकिन मैं नहीं चीजे कर पाती हूं एक डर हमेंसा ना दूद खुला छोड़ सकते हैं ना कोई खाना छोड़ सकते मतब एक सकेंड के लिए भी किचन में ये चीजे होती हैं सारे चीजे उठा उठा के फ्रिज में रखो और यहां पे डबे हैं बहुत सारे और मैंने किचन को बहुत आछे तरीके से आजकल सजा के रखा हुआ हैं तो थोड़ा से सलैप पे मेरे से धूद गिर गया था जैसे होता जाता है मेरे से आजकल पता नहीं क्यों दो तीन दिन से ऐसा ही हो रहा है कि बार-बार ना दूद जो है न वो गिर जाती है और यह की खिड़कियों से वस बार-बार जहाक रहे थे यह वाले जो पर्दे है न यह भी बहुत ज़्यादा गंदे हो रखे थे क्योंकि यह गैस के सकती हुँ नहीं जो चीजे मैं घर में रहके नहीं कर सकती उसके मिलिये में क्या ही कहूँ तो यह सारे जो परदे हैं तो देखी इतने सारे जाले लगी हुए हैं तो तो बेत खराब थी न तो मैं तो मैं झाल झाल प्लीचिंग पाउडर वहां मैं सब कलीन करने की कोशिस करे हूँ लेकिन ये कारीगार है लेकिन उसके लिए न बहुत सारा bleaching powder चाईए तब जाके ये सारी चीजे हो रही है थोड़े से में ये सारी चीजे नहीं हो पा रही है और यहाँ तो इतना सारा जम गया था यह क्या करते हैं यह मिट्टी से पूरे दिन हाथ दोते हैं और बाहर से भी आते हैं तो चपलों में मिट्टी रहती है और यहीं पर यह ज्यादा मतलब नल पर बहुत ज्यादा रहते हैं मतलब कि कुछ भी हो तो हाथ धोते ही दोते हैं तो यह नहीं करते कि थोड़ा सा यहां पर कभी कभी पानी डाल दें वो मिट्टी न जमते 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 पूरी एक लेयर की तरह बन जाती है और फिर मुझे मैं तो हमेशा दो दिन में यहां की क्लीनिंग तीन दिन में करती ही करती रहती हूं लेकिन कभी कभार क्या होता है अभी ठीक नहीं थी तो उसकी किसे यहां पर नहीं हो रहा है तो मैं थोड़ी सी ऐसे परशान सी हो रही थी तो यह भोले है न यहां पर चूना डाल देने पर बहुत सारा चूना डालने के बाद तो यह छूट जाएगा तो देखते हैं यह तो चूना डलवाएंगे या फिर किसी को बुला के यहां पर सा तो यहां पे इसमेल सी आने लगती है क्योंकि कीचन के जस्ट पीछे है और खिड़की भी खुली हुई है तो थोड़ा सा भी यहां पर पानी का वह होता है तो तुरंट से इसमेल सी आने लगती है तो बस इसके बाद मैं सीधे जाओंगी बात्रूम में नहाने के लिए और य उसके बाद मैं भी आई हूँ और मैं बोल रही है कि मम्मी थोड़ी सी मैगी बना दो वैसे तम उसको क्या बोलते हैं जंग फूड में देना पसंद नहीं करती हूं लेकिन कभी कभार कभी कभार ऐसा हो जाता है कि दे देते हूं इन दिनों बहुत सारी चीजे गलत हुई है बहुत सारी चीजे गलत हुई है हमारी लाइफ में और बहुत सारी चीजे लग रही है कि सही हो रही है लेकिन हो नहीं रही है कभी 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 मैं जो हूना मेरे को अगर दस दिन में खुस रह लूना ते ग्यारवे दिन कोई बढ़ा ना बढ़ा कुछ हो जाता है किस्मत ही तो इतनी अच्छी नहीं है कुछ न कुछ तो दिक्कत है लाइफ में जो कुछ भी है जो ऐसे कर्म किये होंगे क्या बोलें नहीं समझ में आता है इतनी सारे चीजें इधर पापा का फोन गुम हुआ फिर हमारे रिलेटिव थेक मतब दूर के ही रिष्सेदार थे उनकी देथ हो गई और हो गया मतब चार पाच दिन आइधिंग हो गया उसके बाद मतब बहुत सारी चीजें ऐसी लाइफ में चल रही है पढ़ाई है लिखाई है बहुत सारी प्रॉबलम है लेकिन स्ट्रॉंग बने रहना भी तो बहुत ज जाती हूं और मुझे जो दवाईया मिली है ना मान जी ने एक मान जी है वो हमेशा बहुत अच्छा कमेंट करती हूं उन्होंने बताया कि तुम्हें तो यह दवाईया पीने के बाद बहुत नीदार दी हो तो सही बात है मुझे पूरे दिन जभाईया आती है इसलिए मैं उस दवाईय को मैं एक टाइम ही खा रही हूं जिबकि मुझे दो बार उस दवाईय को खाने को कहा गया है लेकिन मैं एक टाइम ही खाती हूं क्योंकि अगर मैंने सुबह खा लिया तो मैं पूरा दिन सोती रह जाओंगी मैं एक रोटी तक ना बना पाऊं इसलिए मैं साम क कोई वह दवाईया खाती हूं जो जिन दवाईयों से निन नहीं आती वह अली दवाईय में सुबह में खाती हूं लेकिन सीरफ जो है जिससे खून बढ़ेगा वो मैं कर रही हूं मैं सुचत अब एक महीने अनार कंटीनिव खाऊंगी लेकिन पॉसिबल है बिल्कुल आने वाला है तो और मैं के स्कूल में डांस प्रोग्राम है और वहाँ पार्टिसिपेट करने के लिए 600 रुपीज लगे हैं तो कहां से अनार खाएं फिर मैं सोचे चलो कोई नहीं बच्चा है अगर उसको ना बोलेंगे ना आज जाके तो उसकी कला दबेगी और होता है न मैंने उसको बोल दिया है और जो भी होगा तो यह चीज़े हो जाती है लेकिन भी मैं अपना खयाल रगने की कोसिस कर रही हूं मैं जल्दी रिकवर करूँगे क्योंकि पॉजिटिव सोचना थोड़ा सा योगा मैं अचकल कर रही हूं मेरे अच्छी रिजल्ट आएंगे न परदेध होने हैं टीवी का यहां पर साफ करना है बैट साफ करना है बहुत साजी चीज़े करनी है जो मैं आराम से करूंगी लेकिन अभी मेरी आखे देख के आपको लग रहा होगा कि मैं सोने वाली हो जी हां यह बात सच्छे में थोड़े दिर अराम करूंगी फिर ही मैं थोड़ी थोड़ी सी छूटी है तो मैं ट्राई करके देख लिए काम करता है तो मैं ऑनलाइन ओर्डर करूंगी आज तो चलिए मिलते हैं आप सबसे कल की वीडियो में